Everyone welcome to my channel Aim Education. बच्चों, मैं आज आपको class twelfth English chapter fifth जिसका नाम है Indigo, इसे लिखा है Louise Fischer ने। इसकी जो समरी है वो मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जब महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत आए, वो साउथ अफ्रीका से भारत 9 जनवरी 1915 में आए थे। उसके अगले ही साल जो महात्मा गांधी जी थे उन्होंने 1916 में आईएनसी को आईएनसी को ज्वाइन किया, इंडियन नेशनल कांग्रेस को उन्होंने ज्वाइन किया और उसको ज्वाइन किया। और 1916 में ही जब गांधी जी लखनऊ का जो समझौता हो रहा था, वार्षिक अधिवेशन हो रहा था, उसमें भाग लेने के लिए वो लखनऊ गए थे। वहाँ पर राजकुमार शुक्ला नाम का एक किसान उन्हें मिला। गांधी जी से मिलने के लिए वो चंपारण से आया था। उसने गांधी जी से प्रार्थना की कि उस गांधी जी उनके ज़िले में आएँ और किसानों की समस्याओं का हल निकालें। उसने बिहार के जमींदारों के अन्याय की शिकायत की। शेयर क्रॉपर्स, बच्चों जो शेयर क्रॉपर्स होते हैं, जो जमींदार होते हैं, जिनके पास उपजाऊ जो ज़मीन होती है वो ज़मीन थी और उस ज़मीन पर वो छोटे किसानों से आ, आ, खेती करवाते थे और उनका शोषण करते थे। तो इसी शिकायत को लेकर जो राजकुमार शुक्ला थे वो गांधी जी से मिलने गए और गांधी जी से वो चाहते थे कि गांधी जी एक बार गांधी जी एक बार उनके गांव में आए और उनकी जो उनके साथ जो अन्याय हो रहा उसको सोल्व करें। तो राजकुमार शुक्ला जो कि एक अनपढ़ व्यक्ति थे, लेकिन वो अपने जो अपने जो संकल्प थे वो बहुत दृढ़ संकल्पी थे, वो अपने इरादों के बहुत पक्के थे। वो गांधी जी से मिलने के लिए गए। राजकुमार शुक्ला राजकुमार शुक्ला वहीं वहीं जाते जहाँ पर गांधी जी जाते, वो हमेशा उनके साथ रहते, क्योंकि गांधी जी इतने बड़े व्यक्ति थे, एक बार जाने से तो वो कभी साथ नहीं आते। अंत में गांधी जी ने शुक्ला से उन्हें कलकत्ता मिलने को कह दिया, क्योंकि वो बार बार उन्हें बहुत दिन से फॉलो किए जा रहे थे। गांधी जी उनसे बहुत इम्प्रेस हो गए। फिर गांधी जी ने इम्प्रेस होकर राजकुमार शुक्ला से कहा, ठीक है, कलकत्ता मिलने के लिए उनसे कहा। वहाँ पर उन्हें अपने साथ कि तुम मुझे चंपारण वहाँ से ले जा सकते हो। जब गांधी जी कलकत्ता पहुँचे तो शुक्ला वहाँ पर इंतज़ार कर रहे थे उनका। उन्होंने बिहार में पटना के लिए गाड़ी पकड़ ली दोनों ने। वहाँ शुक्ला शुक्ला जी जो थे उन्होंने राजकुमार शुक्ला उन्हें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के घर ले गए, जो कि बाद में हमारे देश के राष्ट्रपति भी बने। वे शहर से बाहर थे, वे उस समय घर पर मौजूद नहीं थे, मगर उनके नौकर ने उन्हें वहाँ ठहरने दिया, क्योंकि वो जो राजकुमार शुक्ला थे उन्हें पहले से ही जानते थे, तो उन्होंने सोचा कि ये गांधी जी जो हैं ये भी एक किसान ही होंगे। उन्होंने वहाँ पर उन्हें ठहरने दिया। गांधी जी चंपारण की हालत के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते थे। माफ़ कीजिएगा, ये बाहर शोर हो रहा है, उसे आप एडजस्ट कीजिएगा। इसीलिए वे पहले मुजफ्फरपुर गए और चंपारण के रास्ते, जो कि चंपारण के रास्ते में था, सबसे पहले गांधी जी मुजफ्फरपुर पहुँचे। गांधी जी ने जो गांधी जी सबसे पहले जे बी कृपलानी को तार भेजा, उन्होंने तार भेजा और उनसे मिले। मुजफ्फरपुर वे दो दिन के लिए मलकानी के घर पर भी रुके थे, जो महात्मा गांधी थे। गांधी के आने की खबर जब मुजफ्फर, मुजफ्फरपुर और चंपारण में फैल गई कि गांधी जी आ रहे हैं, चंपारण के किसान अपने मसीहा को देखने के लिए भीड़ लगा दी वहाँ पर मुजफ्फरपुर, और वहाँ पर सभी वकील गांधी जी से मिलने के लिए आ गए। वे कचहरियों में किसानों के समूह की पैरवी करते थे। जो मुजफ्फरपुर के वकील थे वो किसानों की तरफ से वो लड़ते थे। गांधी जी ने उन्हें किसानों से आ, मोटी फीस वसूलने के लिए डांटा। गांधी जी ने जब पूछा कि भाई आप कितनी फ़ीस लेते हैं, तो वकीलों ने बताया, और गांधी जी ने उन वकीलों को बहुत डांट लगाई कि इनकी हालत देखो, इन जो ये गरीब व्यक्ति हैं, एक तो ये जो ब्रिटिश सरकार है वो इनका शोषण कर रही है, और ऊपर से आप इनके देश के होकर, भाई होकर इतनी ऊँची फ़ीस लेते हो। उस बात के लिए गांधी जी ने उन्हें बहुत डांट लगाई। गांधी ने कहा कि गांधी ने कहा कि दबे हुए और वे बेचारे दबे हुए हैं और भयभीत हैं, इसीलिए उनके मामलों को कचहरी में नहीं ले जाना चाहिए हमें। उनका मानना था कि किसानों के लिए सही जो राहत है ना, इन्हें भय से मुक्ति दिलानी पड़ेगी, इन्हें इस बात के लिए छुटकारा दिलाना पड़ेगा। चंपारण के अधिकतर जो उपजाऊ धरती के मालिक थे वो अंग्रेज जमींदार थे, शेयर क्रॉपर्स थे। भारतीय किसान उनकी ज़मीन पर काम करते थे। नील का एक मुख, नील की जो फसल थी वो एक व्यापारिक फसल थी। It means बहुत जितने भी नील होता था तुरंत पैसे उसके मिल जाते थे। किसानों को अपनी धरती के पंद्रह परसेंट भाग पर नील की खेती उगाने के लिए दी जाती थी, और सारी जितनी भी नील की खेती वो उगाते थे उस सारी कृषि को लगान के रूप में वापस ले लिया जाता था। जो ब्रिटिश सरकार थी वो वापस ले लेती थी जितना भी नील उगाते थे। उस समय जमींदारों को पता चला कि जर्मनी में किरमित नील आ गया है, किरमित नील तैयार हो गया। अब जमींदारों ने क्या किया, उन्होंने किसानों से अनुबंध हासिल कर लिया। उन्होंने कहा कि भाई हम तो जो हमने ये तुमसे बात रखवा रखी है उसे हम हटाना चाहते हैं, जो पंद्रह परसेंट की जो बात है उसे हम तुम्हें आज़ाद करना चाहते हैं, हम तुम्हें हर्जाना दे देंगे।
बहुत से किसानों ने उन जो दस्तावेज़ थे, जो कागज़ थे, उन पर अपनी इच्छा से साइन कर दिए। जिन्हें मना किया, जिन्होंने मना किया, वो वकीलों के पास चले गए कुछ किसान। इसी बीच जब किरमित जो नील बन रहा था, उसकी जो खबर थी वो अनपढ़ किसानों तक पहुँच गई। वे अपना पैसा मांगने लगे अंग्रेजी सरकार से, लैंडलॉर्ड से कि हमें तो हमें हमारे पैसे वापस चाहिए। ऐसे समय पर गांधी जी चंपारण पहुँच गए। गांधी जी ने पहले सोचा कि मैं इनके खिलाफ जो ब्रिटिश अंग्रेज, ब्रिटिश सरकार है उनके खिलाफ जब ही तो लड़ूँगा, पहले मुझे कुछ तथ्य इकट्ठे करने चाहिए। तथ्य इकट्ठे करने का उन्होंने फैसला किया। वह ब्रिटिश जमींदार संगठन के सचिव से मिले फिर, जो गांधी जी थे, ताकि वो कुछ प्रूफ इकट्ठा कर सकें। मगर उन्होंने गांधी जी को कोई भी प्रूफ नहीं दी, कोई भी ऐसी बातें नहीं बताई जिससे कि वो फंस जाएँ। उसके बाद गांधी जी तिरहुत डिवीज़न के ब्रिटिश कमिश्नर से मिले, जि, जिससे कि वो कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर पाएँ, जिसमें चंपारण जिला आता था। मगर उसने, उस ब्रिटिश अफसर ने भी धौंस दिखा दी गांधी जी को और तिरहुत छोड़ देने को कहा कि आप तुरंत यहाँ से चले जाएँ। मगर गांधी जी चंपारण की जो राजधानी थी फिर मोतिहारी चले गए। लोगों के बहुत सम, लोगों के बहुत सारा समूह जब उन्हें पता चली कि गांधी जी आ रहे हैं, रेलवे स्टेशन पर इकट्ठे हो गए। चंपारण में गांधी जी ने, चंपारण पहुंचकर गांधी जी ने खोज का काम आरंभ कर दिया। पुलिस सुपरिटेंडेंट ने गांधी जी को नोटिस भेज दिया कि वो तुरंत ही चंपारण छोड़कर चले जाएँ, क्योंकि अंग्रेजों को डर हो गया था ना, क्योंकि जो गांधी जी थे वो बहुत बड़े नेता थे हमारे पूरे किसानों के, पूरे भारत के, और बैरिस्टर थे, वो वकील की पढ़ाई कर रखी थी उन्होंने, वो बहुत पढ़े लिखे भी थे। इसलिए जो अंग्रेजी सरकार थी वो डर गई उनसे और उन्होंने कहा तुरंत आप चंपारण छोड़ दें। मगर गांधी जी ने उनके आदेश को माना नहीं। उन्होंने कहा मैं बिल्कुल नहीं मानूँगा। गांधी जी ने राजेंद्र प्रसाद को तभी तार भेजा और अपने उनसे कहा कि तुम जितने भी तुम्हारे अच्छे अच्छे जो वकील हैं उनको लेकर आ जाइए बिहार। उन्होंने वायसराय को पूरी तरह रिपोर्ट तार भेज दी। उस इलाके के किसानों को पता चला कि गांधी जी और उन, उस इलाके के जो किसान थे उन्हें पता चला चला कि जो गांधी जी हैं वो हमारी हेल्प करना चाहते हैं। सत्ता की तरफ से मुसीबत इसलिए हो गई कि अगले दिन मोतिहारी से बड़ी संख्या में किसान आ गए। वहाँ पर बहुत सारी किसान आ गए गांधी जी के पक्ष में। उन्होंने कचहरी के चारों ओर हजारों की संख्या में प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। जहाँ गांधी जी थे वहाँ बहुत सारे, बहुत सारी संख्या में व्यक्ति इकट्ठे हो गए। ब्रिटिश सरकार भयभीत हो गई क्योंकि इतने सारे व्यक्तियों को देखकर गांधी जी के चारों तरफ और गांधी जी को सपोर्ट करने वाले जब अंग्रेजी सरकार ने वो व्यक्ति देखे तो वो भयभीत हो गई और वो डर गई और वो भयभीत हो गई और उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि गांधी जी, इन्हें आप कहिए कि ये जो भीड़ है यहाँ पर ये शांत हो जाएँ। गांधी जी से ब्रिटिश सरकार ने प्रार्थना की। सरकारी वकील ने जज से कहा कि उन्हें मुकदमा स्थगित कर दें, जो उन्होंने गांधी जी पे लगाने का आरोप किया था कि हम तुम पर मुकदमा लगा देंगे, उसे स्थगित कर दें। गांधी ने देरी पर विरोध जताया, जिन्होंने माफ़ी मांगने को कहा। उन्होंने कहा कि वे कानून को तोड़ना नहीं चाहते, मगर मानवीय और राष्ट्रीय सेवा अवश्य करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं, भाई तुम्हारा सरकारी आदेश है, मैं उसे तोड़ना नहीं चाहता, लेकिन मेरी अंतरात्मा नहीं मानती। मैं अपने देश के लिए और अपने जो मेरे गरीब किसान हैं, मैं मानवता की तरफ से मैं उनकी जो मदद है वो ज़रूर करूँगा। उन्होंने चंपारण को छोड़ देने का जो सरकारी आदेश है उसको उल्लंघन कर दिया और माना नहीं। मगर ऐसा इसलिए क्या मना कर दिया। फिर जज ने अपना निर्णय सुना दिया और जज ने कहा कि हम तुम्हें ऐसे ही छोड़ देते हैं, क्योंकि वो गांधी जी से डर गए और वो जनता जो थी इतनी उनसे वो डर गए थे। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद और बहुत सारे वकील वहाँ पर पहुँच गए जिन्हें कि गांधी जी ने तार भेजा था। उन्होंने गांधी जी को कहा कि वे उन्हें सलाह देने आए हैं, लेकिन अगर वे जेल चले गए तो हम भाई सलाह किसे देंगे गांधी जी, वे सलाह किसे देंगे, और हम तो घर चले जाएँगे अगर गांधी जी आप चले गए। फिर गांधी जी ने कहा कि तुम मेरी छोड़ो भाई, ये जो गरीब किसान हैं इनकी दुर्दशा के बारे में सोचिए, इनकी क्या हालत हो जाएगी। अब वकीलों को बात समझ में आ गई थी गांधी जी की। अब वकीलों ने गांधी जी से कहा कि वे उनके पीछे पीछे हम अंदर चलेंगे, गांधी जी अब हम आपके साथ हैं। तब गांधी ने उन्हें क्या करा, समूह बना दिए कि भाई जो भी जेल जाएगा इस समूह में, ये उन्होंने ग्रुप में बांट दिया। कुछ समय बाद गांधी जी को लेफ्टिनेंट गवर्नर की एक लिखित सूचना मिलती है कि उनके विरुद्ध जो मुकदमा चलाया गया था गांधी जी आपके विरुद्ध, वो खारिज कर दिया गया, वो ख़त्म कर दिया। यहीं से फिर गांधी जी की जो, गांधी जी की जो मानना है कि आधुनिक भारत में सविनय अवज्ञा की पहली जीत थी, जो गांधी जी की आज्ञा मानी गई थी और हमने उनकी अवज्ञा का अवहेलना की थी अंग्रेजों की। गांधी और गांधी जी और जो किस वकील, गांधी और वकीलों ने लगभग दस हज़ार वकीलों के बयान लिखे, क्योंकि बहुत सारे उनके लिखवाए, उनसे बयान लिए, उन्होंने दस्तावेज भी इकट्ठे कर लिए और lieutenant governor sir Andrew Gate से गांधी जी ने चार बार बातचीत की, चार बार मीटिंग की वहाँ से। जिसके बाद जिसके बाद एक कमीशन, गांधी जी की बात मान ली गई और एक कमीशन बनाया गया, एक आयोग बनाया गया।
एक आयोग बनाया गया। इस कमीशन में जमींदार, सरकारी कर्मचारी और गांधी जी, जो कि किसानों के अकेले लीडर थे, वे किसानों को मुआवजा देने के लिए राजी हो गए। जो जमींदार थे, गांधी जी ने 50 परसेंट मुआवजा देने की बात कही, लेकिन जमींदारों ने 50 परसेंट नहीं माना। जमींदारों ने 25 परसेंट पर जोर दिया। गतिरोध तोड़ने के लिए जो एक बैरियर था उसे तोड़ने के लिए गांधी जी ने कहा, ठीक है, आप 25 परसेंट ही दीजिए, लेकिन हमारी बात माननी चाहिए। गांधी का मानना था कि मुआवजे की जो मुआवजे की जो राशि थी वो इतना महत्वपूर्ण नहीं रखती थी। महत्वपूर्ण बात ये थी कि जो जमींदार हैं वो गांधी जी के सामने हार गए। गांधी जी के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी। उनकी जो साख है, उन्होंने कहा कि इनकी जो साख है वो टूट जाएगी, वो समाप्त हो जाएगी, उन्हें पैसे देने के लिए मजबूर होना पड़ेगा, भले ही कम राशि मिले। अब किसानों ने महसूस कर लिया कि उनके भी बहुत सारे अधिकार हैं। उन्होंने अपने डर पर काबू पाना सीख लिया था। भविष्य की घटनाओं ने साबित कर दिया कि गांधी जी ठीक थे। कुछ सालों के बाद अंग्रेजी जो जमींदार थे अंग्रेजी जो जमींदार थे उन्होंने धीरे धीरे अपनी ज़मीनें छोड़ दी और बाद में वो ज़मीनें जो गाँव के किसान थे उनको वापस लौटा दी गई। वो वापस लौटा दी जी, लौटा दी गई। अब गांधी जी की जो वाइफ थी कस्तूरबा गांधी, उनके बारे में भी बताया गया है। पहले मैं थोड़ा इसे बता देती हूँ। गांधी जी राजनीतिक और आर्थिक साधन समाधान से संतुष्ट नहीं थे। गांधी जी ने जब चंपारण की हालत देखी तो वो उसमें परिवर्तन लाना चाहते थे। गांधी जी ने देखा कि वहाँ पर कोई सफाई की कोई व्यवस्था नहीं थी, चंपारण में कोई शिक्षा की नहीं थी, मेडिकल कोई चीज़ नहीं था। तो गांधी जी ने बहुत प्रयास किए। उनके प्रयत्नों के बाद छः गाँव में, जो चंपारण के जो छः गाँव थे उसमें प्राइमरी स्कूल उस क्षेत्र में खोले गए। गांधी ने देखा कि स्वास्थ्य की हालत भी बहुत अच्छी नहीं थी। फिर उन्होंने अपनी पत्नी से कहा, कस्तूरबा गांधी से, कस्तूरबा गांधी जी ने छात्रों को व्यक्तिगत रूप से और सामुदायिक सफाई के लिए नियमों की, इनकी सबकी शिक्षा देना शुरू किया। उन्होंने भी बहुत मदद की, बहुत हेल्प की और उन्होंने दवाइयाँ भी उपलब्ध करवाईं। तीन तरह की दवाइयाँ तब उपलब्ध थीं, कैस्टर ऑयल, कुनैन और गंधक की मलहम। ये ही तीन दवाइयाँ उपलब्ध हो पाईं। इन्हीं से ज़्यादातर लोगों का इलाज किया जाने लगा। इन दवाइयों का प्रयोग अधिकतम मरीजों का इलाज करने के लिए कहा गया। एक लंबे समय तक रहने के दौरान गांधी जी ने अपने आश्रम पर भी नज़र रखी और चंपारण की घटना जो थी वो गांधी जी के जीवन का अहम मोड़ थी, क्योंकि वहीं से जो हमारे गांधी जी थे उनकी जो जो उनके आंदोलन थे वहाँ से शुरू हुए और उन्होंने अपनी जो लड़ाई थी, जो संघर्ष था अंग्रेज़ों के खिलाफ, वो शुरू किया। उन्होंने विनम्रता से कहा कि जो उन्होंने कहा है वो एक साधारण घटना थी। इसने विरोध का, इसमें विरोध इसने विरोध का कोई कार्य आरंभ नहीं किया था। यह तो चंपारण के गरीब लोगों के कष्टों से कष्टों को दूर करने का प्रयत्न था मेरा। फिर गांधी जी ने घोषणा कर दी कि ब्रिटिश लोग उन्हें अपने आदेश नहीं मनवा सकते, अपने आदेश नहीं दे सकते। गांधी जी की जो राजनीतिक गरीबी लोगों की प्रतिदिन की व्यवहारिक समस्याओं से मिली हुई थी। कुछ लोग चाहते थे कि के सी एफ़ जो चंपारण के जो व्यक्ति थे वो चाहते थे कि जो एफ़ एंड्रयूज़ हैं वो चंपारण आकर उनकी मदद करें, मगर गांधी जी ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते थे, क्योंकि एंड्रू जो थे वो अंग्रेजी ही थे, अंग्रेज ऑफिसर थे। गांधी जी अंग्रेज ऑफिसर की सहायता बिल्कुल नहीं लेना चाहते थे। वो चाहते थे कि जो हमारे भारत के जो किसान हैं, जो चंपारण के या कहीं भी हमारे किसान हैं, वो आत्मनिर्भर बने, निडर बने और हम किसी पर भी निर्भर ना रहें। बच्चों, ये मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको जो समरी है वो समझ आई हो। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है वो सॉल्व करेंगे। देखने के लिए thank you so much.